क्या हाल चाल है आप सभी लोगों की? उम्मीद करता हूँ कि आप सब मज़े में होंगे। एंड बहुत दिन से वीडियोस वगैरह नहीं डाल रहा था मैं, मुझे पता है आप लोगों का एग्ज़ाम भी होने वाला है अगले महीने, आई थिंक पंद्रह या सोलह जुलाई को होने वाला है। खैर मैंने मटेरियल वगैरह प्रोवाइड किया था आप लोगों को कुछ वीक पहले, एंड काफ़ी लोग जुड़ गए हैं मेरे जो प्रिपरेशन वाले, जो CDAC का ग्रुप था उसमें काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं। एंड सभी लोग वहाँ आपस में डिस्कस वगैरह करते रहते हैं। एंड आज थोड़ा सा फ्री हुआ हूँ मैं, फ्री इन द सेंस अभी कुछ चार पाँच बज रहे हैं, वही लैब में ही हूँ मैं। तो सोचा बहुत दिन से वीडियोस नहीं डाला हूँ तो कुछ आप लोग को थोड़ा सा अपडेट दे दूँ कि कैसा क्या प्रिपरेशन के रिलेटेड आपको लास्ट कुछ वीक बचे हुए जो आपको, तो कैसा क्या करना चाहिए जहाँ तक का मुझे नॉलेज है। एंड जो लोग ऑलरेडी जुड़े हुए हैं तो वो सभी लोग जानते होंगे मुझे कि कहाँ से मैंने क्या प्रिपरेशन की, क्या रैंक वगैरह थी, सब कुछ मेरा। तो जो लोग भी अगर मुझे नहीं जानते तो मैं आप लोग को बता दूं कि मैं अभी CDAC एक्स पुणे से डैक कोर्स कर रहा हूं। मेरा भी रैंक जो था वो वन थाउजेंड के अंदर ही था। और मॉड्यूल के अगर मैं थोड़ा सा आप लोग को अपडेट दे देता हूँ, क्योंकि बहुत दिन से अपडेट भी नहीं दिया हूँ। अगस्त में सीसी भी होने वाला है, डेटा स्ट्रक्चर चल रहा है अभी हम लोगों का, एंड इस वीक में कंप्लीट हो जाएगा। मैं भी वही अभी लगा रहा था डेटा स्ट्रक्चर में कुछ कुछ जो भी था इम्प्लीमेंटेशन वगैरह थोड़ा सा देख रहा था मैं। फिर डॉट नेट बचा हुआ है हमारा, देन सात अगस्त से लेके कुछ बारह तेरह अगस्त के बीच में सीसी होने वाला है हमारा। खैर वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा, अभी आप लोग तो अपने एग्ज़ाम में फोकस रखो कि कैसा क्या प्रिपरेशन वगैरह करना है, फिर मैं आप लोग को बताऊंगा सारी चीज़ें। अभी आप लोग एकदम माइंड फ्री होकर के अपने प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए आप सभी लोग। अभी कुछ कुछ सिलेबस वगैरह चेंज हुए हैं, आई थिंक मैक्स सभी लोगों को ये चीज़ पता होगा, क्योंकि आप लोग को एडमिशन बुकलेट मिला होगा तो उसमें सारी चीज़ें मेंशन होगा। तो ऐसा कुछ खास चेंजेस नहीं हुआ, थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है खैर, कि कुछ पार्ट आपका सेक्शन बी से निकल के सेक्शन ए में ऐड हो चुका है। मैं देख रहा हूँ, जैसे कि अभी पहले भी देखा था, मैं सोचा थोड़ा सा अपडेट दे दूँ आप लोग को इस चीज़ से रिलेटेड, बट मुझे भी पता था कि आप सभी लोगों को अपडेट मिल ही गया होगा और अपडेट नहीं दिया। टेलीग्राम ग्रुप था जो मेरा प्रिपरेशन रिलेटेड, तो उसमें मैंने ये सारी चीज़ें बताई थी कि कैसा क्या करना चाहिए। खैर आप लोग को भी मैं ये सारी चीज़ें बताता हूँ कि देखो कुछ वीक अभी बचे हुए हैं, एंड जो अभी चेंजेस हुए हैं, जैसे मैं सेक्शन ए की बात करूँ तो इंग्लिश, एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग, वो सारी चीज़ें तो देखिए सेम ही हैं, और उसमें ऐड जो हुआ है वो हुआ है computer fundamental and concept of programming. तो ये सारी चीज़ें जो ऐड हो गई हैं उधर से उठ कर के इधर पे, तो कंप्यूटर फंडामेंटल एक्चुअली में सेक्शन बी का पार्ट हुआ करता था, और कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोग्रामिंग से बहुत से ज़्यादा लोगों को आपको में कन्फ्यूजन होगा कि कॉन्सेप्ट ऑफ प्रोग्रामिंग में क्या कैसा होगा। तो बेसिक रहते हैं वही एरे वगैरह, स्ट्रिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें से रिलेटेड जो रहते हैं आपका डेटा टाइप वगैरह, क्या कैसा कितनी साइज होती है, वो सारी चीज़ें जो बेसिक होते हैं उनके रिलेटेड ही क्वेश्चन आएंगे MCQ।
तो इतना ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सब बेसिक ही आने वाले हैं। अगर सिलेबस चेंज हुआ है तो डायरेक्ट इतना टफ पेपर नहीं बनाएंगे, आप लोग को अभी बेसिक क्वेश्चन मिलने वाले हैं। हाँ, जो एप्टी रीजनिंग और सारी चीज़ें जो होती थी जिनका वेटेज थोड़ा ज़्यादा होता था, पंद्रह पंद्रह नंबर के एप्टी रीजनिंग आते थे, हो सकता है कि अब वो थोड़े कम हो जाएंगे एंड आपका ये जो नया मॉड्यूल ऐड हुआ है उनमें से क्वेश्चन आने लगेंगे अब। एंड सेक्शन बी की अगर मैं बात करूँ आप लोगों से, तो सेक्शन बी में I think सब कुछ सेम ही है, सी प्रोग्रामिंग भी है, डेटा स्ट्रक्चर भी है, बट जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है वो आपका सी प्लस प्लस के थ्रू है। तो सी प्लस प्लस तो आ, उतना तो आप लोग पढ़े ही होंगे, क्योंकि मैंने बोला भी था आप लोगों से कि सी प्लस प्लस भी आपको पढ़ना पड़ेगा। ऊप्स वगैरह कॉन्सेप्ट जो आएगा आपको, जितने भी बेसिक ऊप्स कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे कि आप लोग पढ़े होंगे polymorphism, abstraction, inheritance and all the things जो भी हैं, तो बेसिक ही पूछेगा आपसे कि मेथड ओवरलोडिंग, ओवरराइडिंग, ये सारी चीज़ें क्या कैसे होती हैं, क्लासेस, ऑब्जेक्ट, तो वही सारी चीज़ें होती हैं ऊप्स में। तो आपसे MCQ बेस्ड में पूछेगा। सी प्लस प्लस के स्निपेट आएंगे, स्निपेट इन द सेंस आपका आउटपुट गेस करने टाइप के क्वेश्चन आएंगे कि इसके आउटपुट क्या होंगे, कोड लिखा रहेगा। तो ज़्यादा आप लोग टेंशन मत लो, अगर आप लोग का बेसिक अच्छा होगा तो ईजिली आप लोग गेस कर सकते हो कि इसका आउटपुट क्या होगा। और अभी जितना पढ़ चुके हो आप लोग उसी को रिवीजन करते रहो। अब आप लोग ज़्यादा आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एंड वेट, मैं अभी ये कंप्लीट कर दूँ सेक्शन बी। तो सेक्शन बी में अगर मैं देख रहा हूँ कि आप लोग को नेटवर्किंग भी आप लोग को बेसिक ही है, नेटवर्किंग में आप लोग को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। And big data and AI जुड़ा हुआ है आप लोगों में जो, तो देखिए क्या है कि big data and artificial intelligence जो है वो उसके भी बेसिक्स लिखा हुआ है यहाँ पे। तो आप एक काम करिए, अगर आप लोग पढ़ तो चुके होंगे, मुझे भी लग रहा है जहाँ तक, अगर नहीं भी पढ़े होंगे तो आप एक यूट्यूब में कोई भी आप सर्च करिए मॉड्यूल डाल करके, या तो फिर आप गूगल में सर्च करिए आप लोग इसको, तो आप लोग को बेसिक उसका जो भी होते हैं ना वो सारी चीज़ें आपको मिलेगा। आप लोग को सिर्फ एक बार उसको पढ़ना है कि कहाँ पे क्या कैसा होता है। बेसिक ही आप लोग से पूछेंगे, कोई आपसे बहुत एडवांस लेवल पे नहीं पूछेंगे। एटलीस्ट आपको बेसिक नॉलेज इन सब चीज़ों के हो, वही ये चाहते हैं। क्योंकि मुझे जहाँ तक लग रहा है कि हो सकता है आपके अभी CDAC में अगर आप लोग अभी जो ज्वाइन करो अगले बैच में तो ये मॉड्यूल शायद ऐड कर दे आप लोगों को। तो देखो आप लोग इसको अच्छे से थोड़ा सा पढ़ लो एंड MCQ आप लोग लगाना अब चालू करो। अब सारी चीज़ें छोड़ो जो भी है, एंड जो भी टाइम बचा है अच्छे से प्रैक्टिस करो। एप्टी रीजनिंग वगैरह इंडिया बिक्स से करो, इंग्लिश वगैरह भी इंडिया बिक्स से करो, सैन फाउंड्री से सारे MCQ लगाओ जो भी है आपके सेक्शन बी से, and computer fundamental and concept of programming, वो सारी चीज़ों के भी आप लोग MCQ लगाओ। एंड एग्ज़ाम में आप लोग को कैसा क्या करना है वो मैं आपको दे दूंगा एक एग्ज़ाम के पहले वीडियो कि क्या गलतियाँ आप लोग को नहीं करनी है, क्या कैसा है। आप लोग अभी कुछ नहीं तो कम से कम अच्छे से जितने ज़्यादा से ज़्यादा MCQ हो सकते हैं आप लोग MCQ लगाओ।
और देखो क्या होता है कि जब आप लोग पेपर देने बैठोगे ना तो चीज़ें आपको वहीं से रिकॉल आएंगी, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे। थोड़ा सा MCQ के ऑप्शन इधर उधर रहेंगे तो भी आपको रिकॉल हो जाएगा कि यार नहीं इसका आंसर ये होता है। तो MCQ की प्रैक्टिस करो और जितना हो सके आप लोग बेसिक वगैरह अपना तो क्लियर कर ही चुके होगे। एफ टी के क्वेश्चन लगाते रहो, रीजनिंग लगाते रहो और इंग्लिश में आपके जितने भी सिनोनिम एंटोनिम्स जो भी थे आपके वो सारी चीज़ें आप कंप्लीट करो। इंडिया बिग से पढ़ो सारी चीज़ें। एग्ज़ाम बेड़ा जो साइट था मैंने बताया था एग्ज़ाम बेड़ा के बारे में, तो वहाँ से भी कुछ कुछ देखते रहो MCQ वगैरह। बाकी और मटेरियल के लिए आप लोग ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप, जो लोग भी ज्वाइन नहीं किए हैं। काफ़ी मटेरियल मैंने शेयर किया है वहाँ पे आप लोग को ड्राइव लिंक के थ्रू। आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो, प्रिपरेशन करो। बाकी क्या कैसा है CDAC के रिलेटेड वो सारी चीज़ें भी मैं आप लोग को बताऊंगा। एंड यही सारी चीज़ें हैं कि अच्छे से आप लोग तैयारी वगैरह करिए और जो भी होगा एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले मैं आप लोगों के एक वीडियो डालूंगा कि क्या गलतियां हैं जो आप लोग को नहीं करनी है। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम अकाउंट है मेरा, वहाँ आप लोग फॉलो कर लीजिएगा। जो भी आप लोग को डाउट हो कभी कुछ भी तो आप लोग पूछिएगा। जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं हर किसी को रिप्लाई करता हूँ, हर किसी का जो भी है डाउट जो भी है वो क्लियर करता हूँ। तो जल्दी से आप लोग को अपडेट देता हूँ फिर कोई अदर वीडियो में। अच्छे से प्रिपरेशन करिए और अच्छे से MCQ वगैरह प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलता हूँ फिर मैं आपसे अगले वीडियो में।